इस्लामिक जिहादी आतंकवाद का यह एक बहुत बड़ी घटना है। सभी ने मिलकर इस इस्लामिक आतंकवाद का सिर कुचलने की आवश्यकता है, इसका आग्रह हम करने वाले हैं।
सर, पश्चिम बंगाल में भी लगातार एक के बाद एक इस चुनाव परिणामों के बाद हिंदुओं की हत्याओं के मामले आ रहे हैं।
मुझे लगता है कि मुस्लिम तुष्टिकरण ही इसके मूल में है।
बड़ा मामला सामने आया है कि भोजशाला के एक तहखाने में मां बाघ देवी की प्रतिमा मिली है।
एएसआई एक बहुत रिस्पेक्टेड संस्था है भारत सरकार की, और इसलिए वो जो भी ढूंढेंगे उनके ऊपर विश्वास रखना चाहिए, उनके रिपोर्ट की राह भी देखनी चाहिए।
जम्मू कश्मीर के रियासी में बड़े आतंकवादी हमले में कई श्रद्धालुओं की जान गई है, जिसके बाद विश्व हिंदू परिषद अपना कड़ा रुख अपना रहा है। आज विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय संगठन महामंत्री श्री मिलिंद पराडे जी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि इस घटना पर विहिप का क्या रुख है।
एक तो नई केंद्र सरकार के शपथविधि के दिन ही यह घटना घटित हुई है। इस्लामिक जिहादी आतंकवाद का यह एक बहुत बड़ी घटना है, तो हम इसकी भर्त्सना करते हैं और पूर्ण देश भर में इसके प्रति जागरूकता निर्माण हो, इस्लामिक आतंकवाद का जो एक संकट है उसके बारे में, इसलिए हर जिला स्थान के ऊपर पूर्ण देश भर में हम इस्लामिक आतंकवाद का पुतला भी फूकने का कार्यक्रम कर रहे हैं बजरंग दल के माध्यम से, और साथ-साथ में कलेक्टर के माध्यम से माननीय राष्ट्रपति महोदया को एक निवेदन भी दे रहे हैं, जिससे सभी ने मिलकर इस इस्लामिक आतंकवाद का सिर कुचलने की आवश्यकता है, इसका आग्रह हम करने वाले हैं।
सर, पश्चिम बंगाल में भी लगातार एक के बाद एक इस चुनाव परिणामों के बाद हिंदुओं की हत्याओं के मामले आ रहे हैं। आज ही एक भाजपा कार्यकर्ता की हत्या निर्ममता से की गई है, इस पर विहिप का क्या रुख है?
मुझे लगता है कि मुस्लिम तुष्टिकरण ही इसके मूल में है। जब हिंदू समाज के ऊपर ऐसे हमले हो रहे हैं, यह राजनीति का विषय किसी ने बनाना नहीं चाहिए। ऐसे अत्याचार और ऐसी हिंसा रुकनी ही चाहिए और करने वालों को कठोरता से कुचलना चाहिए।
बस एक आखिरी सवाल सर, मध्य प्रदेश का भी एक हिंदू स्वाभिमान का जो विषय है वो है धार की भोजशाला। भोजशाला में अभी एएसआई सर्वे कर रही है। कल ही एक बड़ा मामला सामने आया है कि भोजशाला के एक तहखाने में मां बाघ देवी की प्रतिमा मिली है। इस पर मुस्लिम पक्षकारों का कहना है कि ये प्रतिमाएं चाल के तहत दूसरे लोगों ने आकर रखी हैं। इस पर विश्व हिंदू परिषद क्या कहेगा और क्या धार भोजशाला को लेकर विश्व हिंदू परिषद समाज में कोई जन जागरूकता अभियान भी चलाएगा?
एएसआई एक बहुत रिस्पेक्टेड संस्था है भारत सरकार की, और इसलिए वो जो भी ढूंढेंगे उनके ऊपर विश्वास रखना चाहिए, उनके रिपोर्ट की राह भी देखनी चाहिए। इस तरह के आरोप करने से कोई लाभ नहीं होने वाला।
तो ये थे विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय संगठन महामंत्री मिलिंद पराडे, जिन्होंने स्पष्ट रूप से जम्मू कश्मीर की घटना पर दुख जाहिर करते हुए कहा है कि विश्व हिंदू परिषद इस घटना के विरोध में देश भर में बड़ा प्रदर्शन करने जा रहा है। तो वहीं पश्चिम बंगाल में लगातार हो रही हिंदुओं की हत्याओं पर भी विहिप की तरफ से कड़ा रुख अपनाया गया है। अंकित शर्मा, Aayudh मीडिया, भोपाल।
लगातार जुड़े रहने के लिए Aayudh को सब्सक्राइब ज़रूर करें।